नमस्कार, Virat24 news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ उमेश। मध्य प्रदेश में मानसून के दस्तक के साथ ही जोरदार बारिश का दौर जारी है, जिससे नदी नाले उफान पर हैं। इस बीच प्रदेश के दो अलग अलग जिलों से लोगों के जान जोखिम में डालने वाला मामला सामने आया है। पहली घटना निवाड़ी से है, जहां ओरछा के बेतवा नदी में पिकनिक मनाने गए 6 लोगों को पानी के तेज बहाव में फंस गए, जिन्हें रेस्क्यू करके बाहर निकाला जा सका। वहीं दूसरा मामला विदिशा जिले से सामने आया है, जहां ग्रामीणों की जान जोखिम में डालकर जेसीबी मशीन की सहायता से नदी पार कराई गई। ओरछा के बेतवा नदी में पिकनिक मनाने गए 6 लोग नदी में फंस गए। बताया जा रहा है कि नदी का जल स्तर अचानक बढ़ गया था, जिसकी वजह से वह फंस गए थे। हालांकि कोई जनहानि नहीं हुई है और सभी का रेस्क्यू कर लिया गया है। बारिश होने के बाद निवाड़ी जिले के ओरछा तहसील का मौसम खुशनुमा हो गया है। इस कारण यहां पर पर्यटकों का आना जाना शुरू हो गया। ऐसे ही पर्यटकों का एक 6 सदस्यों का दल मंगलवार को ओरछा भ्रमण पर आया था, जिस दौरान वे सभी बेतवा नदी पर भी सैर सपाटा करने गए हुए थे। यहां नदी के बीच वो सभी चट्टानों के बीच बैठे हुए थे, तभी अचानक बेतवा का जल स्तर अचानक बढ़ा और वो सभी नदी के बीचों बीच फंस गए। इधर विदिशा जिले की ग्यारसपुर तहसील के अंतर्गत आने वाले हैदरगढ़ गैरतगंज मार्ग पर कुटरा नदी के ऊपर निर्माणाधीन पुल का कार्य पूरा न होने के कारण तकरीबन एक दर्जन गांव परेशानी में आ गए हैं। पुल निर्माण के चलते लोगों को निकलने के लिए साइड से रास्ता बनाया गया था, परंतु लगातार हो रही बारिश के कारण वैकल्पिक रास्ता बह गया, जिससे लोगों की परेशानी और बढ़ी। वहीं लोगों को निकालने के लिए जेसीबी मशीन का सहारा लिया गया। जेसीबी मशीन के ऊपर लोगों को बैठाकर नदी के उस पार ले जाया गया। लोगों की जान जोखिम में डालकर ले जाने का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। वहीं इस संबंध में ग्रामीणों का कहना है कि नदी में उफान अधिक होने से तकरीबन एक दर्जन गांवों का संपर्क बड़े क्षेत्रों से टूट गया है। ऐसे में यदि कोई व्यक्ति बीमार हो जाए तो उसे सुरक्षित अस्पताल तक ले जाने में भी खासी परेशानी का सामना करना पड़ता है।
रस्सी के सहारे चढ़ रहा हूँ, डंग रहा हूँ। कौन चढ़ रस्सी के सहारे चढ़ रहा हूँ। पाँच चढ़ रहा है। पाँच चढ़ रस्सी चली है, बाकी चढ़ रहा है खाली। क्या करने आए थे यहाँ पे?
अरे हम लोग बस घूमने आए थे और हम लोग वहीं वहीं थे।
हाँ।
इतने में 5 मिनट में जब कब फ्लो बढ़ गया पता ही नहीं चला, हम लोग यहीं रह गए। फिर बीच में बहुत ज्यादा हो गया था। कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। आ गई आ गई।